कहानी एक विशाल और घने जंगल में सेट है, जहां कई तरह के जानवर रहते हैं। इस जंगल का राजा एक शक्तिशाली और बुद्धिमान शेर है, जिसका नाम सिन्हास है। यह शेर जंगल में शांति और संतुलन बनाए रखता है और अन्य जानवर उसकी इज्जत करते हैं। लेकिन कहानी में कई मोड़ आते हैं जो न केवल शेर की ताकत बल्कि उसकी बुद्धिमानी और नेतृत्व क्षमता की भी परीक्षा लेते हैं। शुरुआत। कहानी की शुरुआत जंगल के राजा सिन्हास के परिचय से होती है। वह अपने परिवार के साथ एक गुफा में रहता है और जंगल के सभी जानवरों की सुरक्षा और भलाई का ध्यान रखता है। कहानी में सिन्हास की बहादुरी के कई उदाहरण दिए जा सकते हैं, जैसे कि उसने कैसे एक बार जंगली हाथियों के झुंड को शांत किया जो गांव पर हमला करने की कोशिश कर रहे थे। मुख्य घटना। एक दिन जंगल में एक नई चुनौती आती है। जंगल के पास एक शुष्क क्षेत्र है जहां एक भूखा और क्रूर शिकारी शेर आता है। उसका नाम तांडव है और वह जंगल पर कब्जा करना चाहता है। तांडव न केवल ताकतवर है बल्कि चालाक भी है। वह जंगल के अन्य जानवरों में भय और भ्रम फैलाने लगता है। सिन्हास को अपनी स्थिति को बचाने के लिए न केवल तांडव से लड़ना होगा बल्कि जंगल में अपने दोस्तों और परिवार की भी रक्षा करनी होगी। सिन्हास के सामने यह सबसे बड़ी चुनौती है, जहां उसे अपनी ताकत और चतुराई दोनों का उपयोग करना पड़ेगा। संघर्ष और समस्या। तांडव की चालों के कारण जंगल में अराजकता फैलने लगती है। कुछ जानवर तांडव का साथ देने लगते हैं, जबकि कुछ सिन्हास के प्रति वफादार रहते हैं। कहानी में इस संघर्ष को गहराई से दिखाया जा सकता है। चरमोत्कर्ष। सिन्हास और तांडव के बीच अंतिम लड़ाई होती है। यह लड़ाई न केवल शारीरिक ताकत की होती है बल्कि मानसिक ताकत और चालाकी की भी होती है। दोनों शेर अपने अपने तरीके से लड़ते हैं और जंगल के सभी जानवर इस लड़ाई को देख रहे होते हैं। निष्कर्ष। अंत में सिन्हास अपनी बुद्धिमानी और वीरता से तांडव को हरा देता है। तांडव को जंगल से बाहर निकाल दिया जाता है और शांति फिर से लौट आती है। जंगल के सभी जानवर फिर से मिलकर रहते हैं और सिन्हास को और भी अधिक सम्मान देने लगते हैं। कहानी का अंत सिन्हास के साथ होता है, जो यह समझता है कि असली ताकत केवल शारीरिक नहीं होती बल्कि मानसिक भी होती है। मुख्य विषय और संदेश। यह कहानी साहस, नेतृत्व, एकता और सही निर्णय लेने के महत्व को दर्शाती है। इसमें यह संदेश भी निहित है कि ताकत का सही इस्तेमाल तभी संभव है जब बुद्धि और धैर्य से काम लिया जाए। कहानी विस्तार के लिए बिंदु। एक, परिचय और चरित्र विकास। शेर सिन्हास का विस्तृत वर्णन और उसके परिवार के बारे में जानकारी। दो, जंगल के अन्य जानवरों के साथ उसके संबंध। कैसे सिन्हास अन्य जानवरों की मदद करता है और उनका विश्वास जीतता है। तीन, प्रमुख घटना की शुरुआत। तांडव के आगमन का विस्तार से वर्णन।